हेलो फ्रेंड्स, आप हैं अपने ही YouTube channel Anita's green treasure में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि कॉक्सकॉम की सीड्स को किस तरह से कलेक्ट करना है और किस तरह से अगले सीज़न के लिए इन्हें संभाल के रखना है, जिससे कि अगले सीज़न में आप अपने गार्डन में खुद ही ग्रो कर सकें इस प्लांट को। देखिए, मेरा ये जो प्लांट है ये अब ख़राब होने लगा है क्योंकि इसका जो सीज़न है वो ख़त्म हो चुका है, फ्लावर जो है वो सूखने लगे हैं और ये सूखे हुए फ्लावर में आप देखिए ब्लैक कलर के छोटे-छोटे सीड्स हैं वो अब पककर तैयार हो चुके हैं। इस वाले फ्लावर में भी देखिए, इसमें भी ये ब्लैक ब्लैक कलर के जो आपको सीड्स दिख रहे हैं वो अब बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो इनको किस तरह से सावधानी से कलेक्ट करना है जिससे कि हम नेक्स्ट सीज़न में इन्हें ग्रो कर सकें। बहुत आसान होता है इनको कलेक्ट करना। देखिए, फ्लावर सूखने के बाद इनको सावधानी से झाड़ना है, तो उसके लिए मैंने लिया है ये प्लेन पेपर और ये फ्लावर जो सूख चुका है उसको इस तरीके से झुकाकर आप हल्का सा रब करेंगे तो उसमें से सीड्स निकलने लगेंगे। देखिए, कुछ हल्के से इस तरह से रब करेंगे क्योंकि फ्लावर जो है वो सूख चुका है। अब इसमें से सीड्स बहुत आसानी से निकल गए हैं। कि ये देखिए, ये छोटे-छोटे जो ब्लैक कलर के आप सीड्स देख रहे हैं यही हैं इनके सीड्स। और एक फ्लावर में बहुत सारे सीड्स निकलते हैं और अगले सीज़न के लिए बहुत सारे प्लांट तैयार हो जाएंगे फ्री में ही आपके गार्डन में। और फ्रेंड्स, इनको संभाल के रखने का सबसे आसान तरीका ये है कि आप इस तरह से कलेक्ट कीजिए और फिर इन्हें शेड में सुखा कर रख लीजिए चार से पाँच दिन, और फिर आपको मिला के रखना है राख में। ये राख लकड़ी की भी हो सकती है, कंडे की भी हो सकती है, किसी की भी राख आप लेकर किसी प्लास्टिक की डिब्बी में, इस तरह की कोई डिब्बी हो जो किचन से निकलती हो, वेस्ट हो आपके लिए, उसमें रख सकते हैं, या फिर आपको मैं दूसरा ऑप्शन भी दिखा देती हूँ। देखिए, ये जो एयर टाइट पॉलीथीन जो होती है उसमें भी आप राख में मिलाकर इन सीड्स को रख सकते हैं। फ्रेंड्स, खास ध्यान ये रखना है कि ये आपके जो सीड्स हैं वो अच्छे से सूखे हुए होने चाहिए और राख भी आपकी गीली नहीं होनी चाहिए, वो भी अच्छे से सूखी हुई होनी चाहिए। फिर आप अगले सीज़न के लिए रखेंगे तो ये बिल्कुल सेफली मिल जाएंगे आपको और ग्रो भी बहुत आसानी से हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।